नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh और मैं हूं आपके साथ तृप्ति सोनी। आज Ramrajya की बात, Ramrajya वो जहां हम सेवा, सुशासन, साथ ही निंदा की भी कभी-कभी बात कर लेते हैं, इसलिए पक्ष और विपक्ष दोनों ही, चुनाव का मौसम चल रहा है, इसलिए बेहद जरूरी है कि Ramrajya की परिकल्पना जो पूरे हिंदुस्तान में की जाती है उसके आसरे या उसके रास्ते कौन चल रहा है और क्या नीतियां बननी चाहिए। कहा गया है ना, अखिल विश्व यह मम उपजाया, सब पर मोहि बराबर दाया, तिन मह जो परिहरि मद माया, भजे ही मोहि मन वचन अरुकाया। राम को मानने वाले सब कोई हैं, इसलिए हम हिंदुस्तान में राम की बात करते हैं, राम की चर्चा करते हैं, राम को आराध्य मानते हैं। राम के आदर्शों पर सत्ता भी चले, विपक्ष भी नीति बनाए। इसी को लेकर आज हम चर्चा करने वाले हैं इस खास पैनल के जरिए। तो कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे और मैं सबसे पहले अपनी सहयोगी कोमल को बुलाना चाहूंगी मंच पर और पहले पैनल के मेहमानों का तारुफ आपसे करवाऊं। संजय श्रीवास्तव, भारतीय जनता पार्टी के महामंत्री हमारे साथ में जुड़ने जा रहे हैं। स्वागत है आपका, तालियों से स्वागत करिए। संजय श्रीवास्तव हमारे साथ में हैं। साथ ही पीसीसी मीडिया से संचार प्रमुख हैं सुशील आनंद शुक्ला जी, कांग्रेस पार्टी के। स्वागत है आपका भी मंच पर। और इस सेशन की शुरुआत हम बड़े ही तीखे और तेज तर्रार तरीके से करेंगे, क्योंकि ये दोनों जो प्रवक्ता, दोनों ही जो नेता बैठे हैं, ये अपने भी पार्टी का मोर्चा संभालते हैं और आज बड़े ही गर्मा गर्म तरीके से चुनावी मौसम का लुत्फ आज दर्शक उठाएंगे, क्योंकि गंभीर मुद्दों पर गंभीर बहस, गंभीर चर्चा होने जा रही है Ramrajya के Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh के मंच पर। Over to you Komal.
शुक्रिया तृप्ति, मैं चाहूंगी आप भी हमें ज्वाइन करें और हमारे साथ कुछ सवाल जवाब आप भी करें। सुशील जी, शुरुआत मैं आपसे करना चाहूंगी क्योंकि हम सवाल जवाब कड़े तरीके से करने जा रहे हैं, लेकिन शुरुआत में मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, हमेशा कांग्रेस कहती है कि बीजेपी की सरकार आ गई है और अब भ्रष्टाचार शुरू हो चुका है। फिलहाल तो लोकसभा चुनावों की तैयारी चल रही है, मुद्दे क्या-क्या हैं?
देखिए, लोकसभा चुनाव में मुद्दे ही मुद्दे हैं। विशेष तौर पे लोकसभा चुनाव राष्ट्रीय परिदृश्य में लड़ा जा रहा है, तो माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो दस साल की दस साल के कार्यकाल हैं, जो उन्होंने 2014 में वादा किया था, फिर 2019 में वादा किया था, उन वादों का हिसाब लेने का समय आ गया है। विशेष तौर पे 100 दिन में महंगाई कम करने का वादा मोदी जी ने किया था, हर साल 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने का वादा मोदी जी ने किया था, किसानों की आय 2022 तक दुगनी करने की बात हुई थी, 2024 आ गया है।
साथ ही महिलाओं को जीवन जीने के लिए सुरक्षित वातावरण देने का वादा मोदी जी ने किया था। हर के खाते में विदेश से काला धन लाएंगे, हर के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आएगा, जिसे बाद में जुमला ठहरा दिया गया था। लेकिन वादा हुआ था, आम सभाओं में वादा हुआ था, 400 से अधिक आम सभाओं में वादा हुआ था। वादा हुआ था कि देश के विकास के लिए 100 नए स्मार्ट सिटी बनाए जाएंगे। वादा हुआ था कि भारत में नए तरीके की मेट्रो ट्रेनें चलाई जाएंगी। तो इन सारे वादों में कितने वादे पूरे हुए, कितने किसानों की आय दुगनी हुई 2022 तक, 2 करोड़ युवाओं को यदि रोजगार मिलता तो उस अनुपात में अभी तक 40 करोड़ युवा, अब 20 करोड़ युवाओं को रोजगार मिलना था 10 साल में।
हम्म,
और उस अनुपात में 20 करोड़ के हिसाब से जो हमारी छत्तीसगढ़ की आबादी है 3 करोड़, लगभग 40 लाख छत्तीसगढ़ के युवाओं को भी रोजगार मिलता, लेकिन नहीं मिला। तो इसका भी हिसाब लिया जाएगा। तो हिसाब ही हिसाब लेना है देश की जनता को। और दुर्भाग्यजनक यह है कि अपने किसी भी कमिटमेंट पे, अपने किसी भी वायदे पे बात करने के लिए तैयार नहीं है।
ठीक।
चौवन करोड़, चौवन लाख करोड़ रुपए का कर्जा था, आज 170 लाख करोड़ रुपए का कर्जा आ गया नरेंद्र मोदी जी की सरकार आने के बाद। इन 10 सालों में एक भी सार्वजनिक इकाई नहीं स्थापित की गई इन 10 सालों में, एक भी सार्वजनिक बांध नहीं बनाए गए इस, इस, इन 10 सालों में।
हम्म, ठीक,
तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनके, जिन, जिनका हिसाब करने के लिए जनता तैयार बैठी हुई है।
ठीक है। संजय जी, गुणा गणित विपक्ष ने लगा लिया है, हिसाब मांग रहे हैं और विपक्ष तो पूछेगा ही क्या हुआ तेरा वादा।
निश्चित रूप से इनकी मजबूरी है, क्योंकि आम जनता के बीच में इनका प्रभाव तो लगभग समाप्त हो गया है। देखिए, कांग्रेस के साथ में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि विश्वास का अभाव। आम जनता के बीच में मुद्दों को लेकर तो पार्टियां जाती है, अपने घोषणा पत्र को रखती है, अपने विषयों को रखती है, लेकिन आज इस देश की सबसे पुरानी पार्टी जो 138 साल पुरानी है, वो अपने देश के अंदर में, प्रदेश के अंदर में अपने अस्तित्व के संकट को लेकर जूझ रही है। दरअसल कारण इसका यह है कि आज जो ये प्रश्न मोदी जी की सरकार से करते हैं, बीजेपी की सरकार से करते हैं, तो पहले चार उंगली इनके ऊपर उठती है कि इस देश के अंदर में आपने 60 वर्षों तक सरकार चलाई है, उन्हीं मुद्दों पर जिन मुद्दों के साथ में आप कभी गरीबी की बात करते थे, कभी आप रोजगार की बात करते थे, कभी महंगाई की बात करते थे, इन महंगाई के साथ में आप लगातार देश की जनता के बीच में आपने सरकार बनाया, लेकिन आपने काम नहीं किया। अब आपकी इतनी मजबूरी हो गई कि उन्हीं मुद्दों को लेकर आप काम कर रहे हैं। मुझे लगता है बहुत ज्यादा कहने की आवश्यकता नहीं, जितने लोग यहाँ पर बैठे हैं जानते हैं कि आज इस देश के अंदर में क्या वातावरण है, मोदी जी के प्रति क्या आकर्षण है, मोदी जी के प्रति क्या विश्वास है। कुछ कमियां हो सकती है सरकार के अंदर में, जब हम काम करते हैं, मुद्दों को लेकर काम करते हैं, तो कुछ कमियां हो सकती है कि हम शत प्रतिशत वादों को पूरा नहीं कर पाए। लेकिन आज देश का जो जनमानस है वो मोदी जी के साथ है, भारतीय जनता पार्टी के साथ में, हमारे किए हुए कामों के साथ में है।
वर्ष 2014 में जब हम सरकार में आए थे, पहली बार आए थे, तब इन्फ्लेशन रेट क्या था, महंगाई की दर क्या थी, जरा कांग्रेस के मित्र खोलकर इसको देख लें और आज इन्फ्लेशन रेट क्या है उसको देख लें। 2014 से 2019 तक जब हमने काम किया, ये वही लोग हैं जो नोटबंदी के नाम पर, जीएसटी के नाम पर हल्ला मचाते थे, देश के अंदर में तमाम प्रकार की नाटक नौटंकी करते थे। हम 2019 के परिणाम जब आया तो हम कहीं ज्यादा सीट प्राप्त करके 2014 में जो हमने सीटें प्राप्त की थी उससे कहीं ज्यादा सीटें प्राप्त करके हमने फिर से सरकार बनाई है। ये वही काल था जब नोटबंदी और जीएसटी के लिए इन्होंने पूरे देश के अंदर में बवाल किया था। ये वही राहुल गांधी थे जो जेब फाड़ कर आए थे और नीचे हाथ डालकर निकालते थे कि मेरी जेब फटी हुई है। ये अलग बात है कि बहुत महंगा वो उन्होंने कुर्ता पहना था, जेब फाड़ के आए थे। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि देश के अंदर में जितने मुद्दे होते हैं, मैं मानता हूं इस बात को, चाहे महंगाई का हो, चाहे बेरोजगारी का हो, चाहे नौकरी का हो, लेकिन उसके समानांतर हमने हर व्यवस्था को दुरुस्त करने का प्रयास किया। रोजगार की बात है, देश की आजादी के बाद से लगातार रोजगार के मुद्दे रहे, 60 साल तक के सरकार में रहे, लेकिन उस रोजगार के मुद्दे को हम नौकरी के साथ साथ किस तरीके से हम नए युवाओं को हम रोजगार उपलब्ध कराएं, इसके बारे में पहली बार किसी ने सोचा तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने सोचा कि ये बेरोजगार हैं, ये किसी के कारण से नौकरी नहीं पाते हैं, इनको हम किस तरीके से खड़ा कर सके। और आपने देखा, एक मिनट, आपने देखा कि हमने एक स्किल डेवलपमेंट के लिए एक नया मंत्रालय की गठन किया, लोगों को स्किल किया, नए युवाओं को, उनको हमने अब पैसा कहां की जरूरत है।
लेकिन जी।
इनके समय ये रहता था कि बैंक में जाओ तो एक रुपया मिलता नहीं था, बैंक से वापस हो जाते थे। उन नए लोगों को पैसा कैसे मिले, इसके लिए हमने मुद्रा बैंक की स्थापना की। और आज मुझे कहते हुए प्रसन्नता हो रही है कि करोड़ों जो नवयुवक हैं वो अपना रोजगार कर रहे हैं। कांग्रेस के समय जो रोजगार नौकरी मांगता था, आज वो जो नवयुवक है वो चार लोगों को रोजगार दे रहा है। ये माननीय मोदी जी की सरकार की उपलब्धि है।
संजय जी, आपने रोजगार को लेकर बोला, लेकिन कांग्रेस आज इस मुद्दे को और ज्यादा बड़ा मुद्दा बनाकर सामने रख रही है। इसका जवाब।
देखिए, मैंने कहा अपोजिशन है, मुद्दा बनाएगी, लेकिन विश्वास का संकट कि आखिर कौन बोल रहा है, कौन नरेंद्र मोदी जी की सरकार से मुद्दे की बात कर रहा है कि रोजगार मिलना चाहिए। वो जिन्होंने साठ पैंसठ वर्ष तक देश के अंदर में जिन्होंने सरकार चलाई, प्रदेश के अंदर में पांच साल में क्या गत हुई छत्तीसगढ़ के अंदर में, यह भी किसी से छिपा हुआ मामला नहीं है।
ठीक है, ठीक है। सुशील जी, आत्मविश्वास बोल रहा है भारतीय जनता पार्टी का। दस साल की सत्ता है, फिर पांच साल आप बड़े मैंडेट के साथ आए, लेकिन अभी तक का इतना बड़ा मैंडेट बीजेपी को मिला जो छत्तीसगढ़ में नहीं था, तो फिर वो सवाल तो खड़े करेंगे ही आप पर।
देखिए तृप्ति जी, मुद्दे की बात कर रहे थे संजय जी, लेकिन महंगाई के बारे में चुप रहे, मौन रहे। सौ दिन में महंगाई कम करने का वादा इन्होंने किया था। ये बेरोजगारी की बात कर रहे थे। उन्नीस सौ बहत्तर के बाद आज 2024 में जो भारत की बेरोजगारी दर है 50 साल में सबसे ऊंचे पायदान पे है। ये गरीबी की बात कर रहे थे। स्थिति ये है कि भारत में हंगर रेट में भारत बांग्लादेश से भी नीचे है।
इससे ज़्यादा शर्मनाक स्थिति भारत में कभी नहीं बनी थी। ये बात कर रहे थे, ये बात करते हैं कि नहीं, मोदी जी के आने के बाद में आमूल चूल परिवर्तन। क्या परिवर्तन हुआ मोदी जी? इस देश में एक कांग्रेस साठ साल में कांग्रेस ने क्या किया? साठ सालों में कांग्रेस ने बारह परसेंट बारह परसेंट लिटरेसी दर को ले आके अठहत्तर दशमलव तीन चार परसेंट ले आके आपको दिया था। आपने क्या किया दस सालों में? तीन परसेंट की बढ़ोतरी की है। आप अपना सिर्फ पीठ ठोकते हैं। दरअसल मूल मुद्दों से, आम आदमी के मुद्दों से ध्यान भटकाने की कला भारतीय जनता पार्टी को आती है। ये सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी की सरकार चला रहे हैं। आम आदमी को उससे कोई लेना नहीं। किसानों की आय दुगुनी करने की बात कर रहे थे, आज हर दिन तीस किसान आत्महत्या करता है। मैं, मेरे पास में आंकड़े हैं जिसके हिसाब से किसानों की आय 2022 तक दुगुनी करने के लिए 10 फीसदी वृद्धि की आवश्यकता थी। हर साल 10 फीसदी की वृद्धि होती 2014 से लेके, तब किसानों की आय 2022 तक दुगुनी होती। और आज भी वृद्धि दर कितनी है? दो तीन दशमलव पाँच परसेंट। मतलब किसानों की आय इस रेशियो में दुगुनी होने में 2035 लगेगा। तो ये स्थिति है, किसान रोज आत्महत्या कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ नोटबंदी की बात कर रहे थे, नोटबंदी में कांग्रेस ने ये किया, फटा जेब दिखा। नोटबंदी में 99 परसेंट करेंसी वापस आ गई। फिर कहाँ से सफल हुआ नोटबंदी? आप बोल रहे थे इससे आतंकवाद का कमर टूट जाएगा। अच्छा, छत्तीसगढ़ की बात कर लें आप, ये छत्तीसगढ़ की बात कर रहे थे। कांग्रेस की सरकार बनने के बाद जो, जो छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद में अस्सी फीसदी की कमी आई थी, इनके गृह मंत्री खुद बोल रहे थे, सीआरपीएफ के सीआरपीएफ के डीजीपी आके बता के गए कि छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद की कमी आई है पिछले पाँच सालों में।
चलिए जवाब ले लेते हैं जी। हम्म
इनकी सरकार आने के बाद क्या हो गया? इनकी सरकार आने के बाद रोज नक्सली गतिविधियां बढ़ी हैं।
संजय जी।
गृह मंत्री इतने ज़्यादा कंफ्यूज हैं,
देखिए ऐसा है,
जी
गृह मंत्री इतने ज़्यादा कंफ्यूज हैं, कभी बोलते हैं कि नक्सलियों से आंख में आंख डाल के बात करूं, नक्सलियों के घर में घुस के मारूंगा, कभी बोलते हैं वीडियो कॉलिंग में बात करूंगा।
ठीक, सुशील जी लौटते हैं आपके पास।
अरे आप तो कंफ्यूज हैं जी, आप तो सिर्फ जुमलों की सरकार चलाते हैं।
जी जी ठीक है, आपने कई सारे सवाल संजय जी के सामने खड़े कर दिए हैं।
देखिए देखिए ऐसा है, मैं चालू करूं?
तृप्ति, ऐसा लग रहा है सवालों की बौछार कर दी है। जी।
देखिए ऐसा है, नक्सल में वो लोग बात कर रहे हैं जिन्होंने 2018 के चुनाव में घोषणा पत्र है 2018 थी तो नक्सल तो एक तीसरी चौथी समस्या के रूप में, क्या शराबबंदी की बात कर रहे थे, क्या बेरोजगारी भत्ते की, सबके सामने खुला हुआ है और जनता ने इनको जवाब दे दिया है। नक्सल का मामला चूंकि एक मुख्य मामला है और हम बीजेपी के लोग इसको कोई छोटी मोटी समस्या नहीं मानते, ये राजनीतिक बात नहीं है, ये एक राष्ट्रीय समस्या है। इस राष्ट्रीय समस्या का निराकरण होना चाहिए। लेकिन कांग्रेस नक्सल के मामले में भी कितनी षड्यंत्र करती है कि आपने नक्सल नीति की तो बात करी, मैं तो आज यहां पर पूछ रहा हूं कि पांच साल हो गए, छठवां साल लगभग होने जा रहा है, एक आध बार नक्सल नीति बता दें भूपेश बघेल जी की कि आपने क्या किया। पांच साल तक इनकी नक्सल नीति सामने नहीं आई।
और उसका परिणाम यह रहा कि हम नक्सलियों के खिलाफ में नहीं जाएंगे, नक्सली शांत रहेंगे। नक्सल के मामले में कोई नक्सलियों के साथ में इतना बड़ा कॉम्प्रोमाइज कर सकता है, एक वो सरकार, एक वो पार्टी जो सबसे बड़ी पुरानी पार्टी, मेरा खुला आरोप है, ये ना एक्शन करेंगे ना रिएक्शन होगा। और शायद आपको याद होगा, हम लोग हर मंच पर ये कहते हैं और कहते हुए पाए गए कि हमने जब इनकी सरकार आई तो ये कहते हुए पाए गए बस्तर के क्षेत्र में अब हमारी सरकार आ गई है, चिंता करने की जरूरत नहीं। मैं आपसे एक प्रश्न करता हूं कि यह बताइए, सरकार हमारी है या चुनाव के पहले की बातचीत करें, वो टारगेट किलिंग का शब्द जो हमने प्रयोग किया था, हमारी सरकार रहते हमारे ही कार्यकर्ताओं पर आक्रमण हो रहा है, हमारे ही कार्यकर्ताओं पर आक्रमण हो रहा है। चुनाव के पहले नक्सल से संबंध स्थापित करके टारगेट किलिंग करके लिस्ट निकाल लीजिए कौन सा कांग्रेस के नेता को मारा गया, लाइन से हमारे जिलाध्यक्ष से लेकर मंडल अध्यक्ष से लेकर सब लोगों को मारा गया। यह बड़े दुर्भाग्य की बात है। मेरा स्पष्ट ये कहना है कि सरकारें आती हैं, सरकारें जाती हैं, कहीं दिक्कत नहीं है, जनता जिसको जहां बैठाएगी वो बैठेगी।
ठीक है, हम्म,
लेकिन जिन मुद्दों पर पूरा देश जूझ रहा है, बस्तर की जनता जूझ रही है, उस मामले में कांग्रेस कॉम्प्रोमाइज की रणनीति, इससे बड़ी शर्मनाक बात नहीं हो सकती जो कांग्रेस ने किया है।
ठीक है। ये बड़ा गंभीर आरोप है सुशील जी कि पांच साल नक्सल नीति पे क्यों शांत रखने के लिए शांत रहना, ये बड़ा आरोप है बीजेपी का।
जी।
और टारगेट किलिंग अभी भी कह रहे हैं।
तृप्ति जी, तृप्ति जी, हो सकता है कि पाँच साल तक संजय जी के पास में लिटरेचर ना पहुंचा हो, अध्ययन न किए हों, व्यस्तता ज़्यादा थी, विपक्ष में थे, तो अब सरकार में बैठे हैं और काफ़ी प्रभावशाली पद में बैठे हैं। भारतीय जनता पार्टी का महामंत्री प्रदेश का मतलब तोप की नाल होता है, मंत्री जी कुछ नहीं लगते उनके सामने। लेकिन अब ये मंगवा लें सरकार से तो इनको पता लग जाएगा कि कांग्रेस की नक्सल नीति क्या थी। मैं तो दो मिनट लूंगा आपको, मैं बताऊंगा कांग्रेस की नक्सल नीति।
बता दें थोड़ा सा, बता दें, बताइए, बताइए।
विश्वास, विकास, सुरक्षा, इस तीन मूल मंत्र को लेकर हमारी सरकार चली थी। और यही कारण था जो हमने विश्वास बहाल करने के लिए बस्तर में जो अड़तालीस सौ किलोमीटर की आंतरिक सड़कें बनवाई। पंद्रह साल में डॉक्टर रमन सिंह की सरकार ने जितनी सड़कें नहीं बनवाया था, भूपेश बघेल की सरकार ने उन सड़कों को बनवाया। हमने बस्तर के सीमांत क्षेत्रों में, दूरस्थ क्षेत्रों में, दूरस्थ क्षेत्रों को सड़कों से जोड़ा, जिसका फायदा यह हुआ कि लोगों में एक विश्वास की बहाली हुई कि नहीं ये सड़कें हमारे लिए बन रही है। जब नक्सली उन सड़कों को बनाने का विरोध करने आए तो गांव वाले उनके विरोध में खड़े हो गए, उसका फायदा हुआ।
तब ये साझा प्रयास नहीं था केंद्र और राज्य का,
और उसका फायदा हुआ कि उसका फायदा हुआ बस्तर में विकास हुआ, बस्तर में डेवलपमेंट हुआ।
तब ये केंद्र और राज्य का साझा प्रयास नहीं था क्या? बस्तर तक सड़कें पहुंची आपकी सरकार के वक्त, केंद्र और राज्य का साझा प्रयास नहीं था?
जी नहीं, देखिए बिल्कुल निश्चित तौर पे केंद्र का जो प्रयास था, केंद्र का प्रयास वहाँ पे सड़क बनाने के लिए नहीं होता। केंद्र का प्रयास, केंद्र का क्या प्रयास होता है वो भी बता दूं मैं आपको। अब तो डबल इंजन की सरकार बताते हैं। केंद्र का प्रयास होता है, केंद्र नक्सली इलाके में या कोई भी ऐसा इलाका जहाँ पे कि आंतरिक आतंकवाद की स्थिति होती है, केंद्र वहाँ पे सीआरपीएफ, सीआईएसएफ की बटालियन उपलब्ध कराता है। और छत्तीसगढ़ में तो इसके उलट हुआ था, छत्तीसगढ़ में ग्यारह हजार करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने सीआरपीएफ की बटालियन उपलब्ध कराने के लिए सेंट्रल फोर्सेस को डिप्लॉयड डिप्लॉयड करने के लिए राज्य सरकार से लिया था, जिसके बारे में आधा दर्जन से अधिक चिट्ठियां राज्य सरकार ने लिखी थी। अब इनकी सरकार इनसे भी लिया जाएगा। जहां तक ये हमारे ऊपर आरोप लगाते हैं टारगेट किलिंग का, तो इस प्रदेश में मैं बड़ी गंभीरता से बोल रहा हूँ, इस प्रदेश में पहला सबसे बड़ा टारगेट किलिंग हुआ था जब हमारे तीस नेताओं को घेर कर मारा गया था झीरम में। हमारे नेताओं के नाम पूछकर मारा गया था। कौन है महेंद्र कर्मा, कौन है विद्याचरण शुक्ला, कौन है दिनेश पटेल, कौन है नंद कुमार पटेल।
ठीक है संजय जी, टारगेट किलिंग को लेकर
ये टारगेट किलिंग है। चार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या हुई
देखिए
बात की,
थी तो इन्होंने हो
सीधे जी,
नक्सलवाद नीति को लेकर।
हल्ला मचाया था।
ठीक है सुशील जी, सुशील जी लौटते हैं आपके पास जी।
पिछले तीन महीने में, तीस महीने में आधा दर्जन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या हुई है। हत्या हत्या होती है, अपराध अपराध होता है।
ठीक है, लौटते हैं। संजय जी
ये तो उसमें भी
देखिए
जरा जवाब दीजिएगा।
राजनीति करते हैं।
देखिए ऐसा है, देखिए बस्तर में इन्होंने इतनी शानदार नक्सल नीति करी, इतना अच्छा डेवलपमेंट किया कि बस्तर की जनता ने इनको उल्टा रास्ता दिखा दिया।
जी।
कहीं ना कहीं जब काम किया जाता, डेवलपमेंट किया जाता, विश्वास क्या था इनका नीति, विजय विश्वास विकास, इतना विश्वास इतना विकास किया कि बस्तर की जनता ने इनको रिजेक्ट कर दिया। जो 12 की 12 सीटें इनके पास थी, 12 में से केवल 4 पे रह गए, 8 सीटें बीजेपी जीती। तो कहीं ना कहीं लोकतंत्र का तगाजा यही है, लोकतंत्र में सही काम का मापदंड यही होता है कि जनता जिनको लेकर आती है उन पर विश्वास व्यक्त करती है, ये सामान्यतः माना जाता है। दूसरा विषय जो टारगेट ये किलिंग की बात कर रहे थे, हमको भी दुख इस बात का जो जीरम था, आपको शायद तारीख याद नहीं होगी, मुझे याद है 25 मई 2013 को एक घटना हुई थी जो जिसमें बड़े कांग्रेस के नेता माने गए थे।
हम्म।
लेकिन वहां तकलीफ कि इन 5 सालों में जब आप विपक्ष में थे 2018 के पहले चीख चीख कर चिल्लाकर कहते थे कि हमारी सरकार यदि आएगी तो हम इसकी जांच करेंगे, सब कुछ सामने लेकर आएंगे, मेरे जेब में सबूत है। भूपेश बघेल जी कहते थे प्रदेश अध्यक्ष कोई सरकार बनेगी मैं उसको लेकर बाहर निकालूंगा।
ठीक है, हाँ, अब हाँ,
वारे कौन सी ऐसी जेब, कौन से टेलर ने ऐसी सिली कि वो हाथ जो अंदर गया तो 5 साल तक बाहर नहीं निकला, एक कदम इन्होंने आगे नहीं बढ़ाया। जो रिपोर्ट आई, जो तत्कालीन यूपीए की सरकार थी, सोनिया गांधी उस समय थी, यहां पर आए थे, उन्होंने एनआईए की जांच की बात करी, उन्होंने एक, एक सदस्य जो प्रशांत मिश्रा की न्यायिक कमेटी की रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट को सदन के पटल पर रखने की मांग की गई, लेकिन वो पटल पर रखा नहीं गया, उसको छुपाया गया।
ठीक है। देख देखिए, कुल मिला के बात यह है, कुल मिलाकर बात यह है कि अगर किसी की हत्या हो रही है तो न्याय के लिए देर नहीं होनी चाहिए। सत्ता आती है जाती है, लेकिन न्याय व्यवस्था दुरुस्त होनी चाहिए। सवाल तो वो पूछेंगे ना, बीजेपी कांग्रेस राजनीति करेगी, लेकिन जो पीड़ित परिवार है, चाहे बीजेपी नेताओं की हत्या हुई उनके परिवार हो, चाहे झीरम के पीड़ित परिवार हो। खैर आगे बढ़ते, बस्तर में पहला, पहले चरण का चुनाव है, इसलिए ये मुद्दा काफी जोर शोर से उछल भी गया। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है सुशील जी कि कांग्रेस छत्तीसगढ़ की 11 सीटों को टारगेट कर, करके चल रही है, इसलिए प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज को इस बार आप लोगों ने टिकट से दूर रखा या वो नहीं चाहते होंगे चुनाव लड़ना। जिन चेहरों को आपने मैदान में उतारा है उनके खिलाफ विरोध देखने को मिल रहे हैं, भीतर से कैसे शांत करेंगे? कोई चिट्ठी लिख दे रहा है, कोई रो दे रहा है, कैसे शांत करेंगे?
देखिए, हर विधान हर लोकसभा क्षेत्र में, चाहे विधानसभा क्षेत्र हो, उम्मीदवारों की संख्या अधिक होती है तो वैसी स्थिति में किसी एक को टिकट मिलती है, बाकी कुछ लोगों के अंदर में मलाल भी होता है तो उनको मना लिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हमारे कैंडिडेट, हमारे प्रत्याशी बहुत मजबूत हैं, हमारे प्रत्याशी मजबूत हैं। यही कारण है कि जैसे ही हमारे प्रत्याशी बनाए गए, भारतीय जनता पार्टी बौखला गई। भारतीय जनता पार्टी ने उनके खिलाफ उनकी छवि खराब करने के लिए क्रिएटिव जारी किए। अमूमन प्रत्याशी घोषित होने के बाद कभी भी इस देश के इतिहास में ऐसा नहीं रहा है कि राजनीतिक दल इतना ज़्यादा सूचिता से इतना ज़्यादा नीचे गिर जाए कि वो विरोधी दल के प्रत्याशी का घोषणा हुआ नहीं, उसके खिलाफ क्रिएटिव जारी करना, अनर्गल बयानबाजी करना। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने किया, भारतीय जनता पार्टी ने किया और उसका नुकसान भी नहीं उठाना पड़ेगा। हमारे प्रत्याशी मजबूत हैं, हमारे प्रत्याशियों को लगातार हर क्षेत्र में बराबर उनको जन समर्थन मिल रहा है। हमारे यही कारण है कि ये षड्यंत्र कर रहे हैं, कवासी लखमा के खिलाफ इन्होंने षड्यंत्र किया, उनके खिलाफ एफ I R दर्ज कराया गया। जैसे ही भूपेश बघेल जी प्रत्याशी बनाए गए राजनांदगांव से, पूरी भारतीय जनता पार्टी हिल गई। कहाँ से ईडी की चिट्ठी ले आके ईओडब्ल्यू के खिलाफ, ईओडब्ल्यू को ला के उनके खिलाफ एफ I R दर्ज करवाया गया। तो ये सब जो इनकी कार्य प्रणाली है, इनकी बौखलाहट बता रही है कि भारतीय जनता पार्टी इस लोकसभा चुनाव में बड़ी बुरी तरीके से पराजित होने वाली है।
ठीक है, हम्म, चलिए वो तो आ, कौ, कौन जीतेगा और कौन हारेगा ये तो वक्त बता ही देगा। संजय जी, मेरा सवाल आपसे ये रहेगा क्योंकि 11 के 11 सीटें जीतने का दावा दोनों ही दल कर रहे हैं, बड़ी तैयारी कर रहे हैं। बीजेपी कह रही है हमने प्रत्याशी नहीं योद्धा मैदान में उतारे हैं, लेकिन कांग्रेस कह रही है कि बहुत जल्दबाजी में सूची आई है, भरोसा नहीं किया जा सकता।
देखिए, इस छत्तीसगढ़ में जब छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में हुआ करता था, यदि हम बात करें छियानवे अंठानवे जब हम पहली बार सरकार में आते थे, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार जब बनी थी, तेरह दिन की तेरह महीने की, उसके बाद पांच साल के छह साल हम सरकार चलाए, तभी छत्तीसगढ़ की जनता ने हमको आशीर्वाद दिया, सात आठ नौ दस सीटें हम प्राप्त करते रहे। और तब से लेकर नौ चौदह और उन्नीस तक, अभी पिछली बार हमने नौ सीटें प्राप्त की, उसके पहले हमने दस सीटें प्राप्त की, कभी आठ प्राप्त करी, तो ये लगातार चलता रहा। केंद्र में इस प्रदेश की जनता, केंद्र में बीजेपी, चाहे वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में सरकार थी, डेवलपमेंट की सरकार थी, जो प्रधानमंत्री सड़क योजना से लेकर जो डेवलपमेंट का जो हमने एक परिभाषा लिखा इस देश के अंदर में, तो केंद्र में हमेशा से प्रदेश की जनता ने, छत्तीसगढ़ की जनता ने चाहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, उनका पूरा समर्थन प्राप्त हुआ। और उसके बाद आपने पिछली बार देखा, इस बार भी वही है कि जिस तरीके से हम है?
पिछली बार एक बढ़ा लिया ना कांग्रेस ने, पिछली बार एक बढ़ा लिया कांग्रेस ने, हाँ?
है? ठीक है, चलिए एक आध ले लें तो कोई आपत्ति नहीं है। अब इनको मैं विपक्ष को जिंदा रखना है तो हो जाता है कभी कभी, कहीं दिक्कत नहीं है।
मौका दे रहे हैं मतलब, है ना।
लेकिन हमारी कोशिश इस बार क्या है कि इनके कर्म बोलना अच्छा नहीं लगेगा, इनके कार्य ही ऐसे हैं, इनके कार्य ही ऐसे हैं कि जनता मजबूर हो जाती है इनको बाहर का रास्ता दिखाने। मैंने कहा ना, ये वो पुरानी पार्टी है जब इनको साठ पैंसठ साल का मौका मिला, इन्होंने कोई काम नहीं किया। अब ये सवाल करते हैं तो बड़ा लोगों को व्यंग लगता है, हंसना लगता है, ये कौन लोग हैं जिनको साठ साल सरकार चलाए। तो मेरा कहने का मतलब हमने ग्यारह लोकसभा सीटों का हमने टारगेट किया है। और देखिए जल्द की बाजी, ये याद होगा आपको, याद होगा सत्रह अगस्त दो हजार तेईस।
17 अगस्त 2023 को जब विधानसभा चुनाव की तैयारी करते हमने एक स्ट्रेटेजी बनाई थी कि जिन सीटों पर हमारे यहां कभी हम जीते नहीं हैं, वो 21 सीटों को हमने डिक्लेयर किया था, विधानसभा की 21 सीटों को चार महीने चुनाव के पहले। तब भूपेश बघेल जी मुख्यमंत्री थे, भूपेश है तो भरोसा का नारा चल रहा था। तब इन्होंने व्यंग्यात्मक रूप से कहा था कि ये इस तरह का काम करे हैं और इनके पास में कोई तैयारी नहीं, इन्होंने कर दिया। परिणाम ये हुआ कि उस 21 में से कम से कम 12 सीटें हमने जीते जो हम कभी नहीं जीते थे या एक आध बार जीते थे। तो हमारी रणनीति क्या है ये नहीं समझ पाएंगे। ये तो नेता आधारित पार्टी है, नेताओं के पीछे चलने वाले लोग हैं। हम तो जिस दिन से विधानसभा चुनाव में हमने सरकार बनाई उसके अगले दिन से हमारा लक्ष्य था कि लोकसभा के लिए हम तैयारी प्रारंभ करेंगे। ये तो अभी कैंडिडेट अभी चार दिन पहले कैंडिडेट दिए हैं, हमारा कार्यालय खुल गया, टीम बन गई, सब कुछ हो गया, कैंडिडेट डिक्लेयर हो गया, सब कुछ हो गया, हम चुनाव के लिए तैयार हैं। यहां तो यह है कांग्रेस की स्थिति। इनके ही नेताओं की भाषा में मैं कह दूं, जो लखमा जी ने कहा कि भैया मैं अपने लड़के के लिए दुल्हन लेने गया था लेकिन वो दुल्हन मेरे को टिका दी है, तो ये स्थिति है कांग्रेस की। इसलिए मुझे बहुत ज्यादा टिप्पणी नहीं करना है, लेकिन इस प्रदेश की जनता बताएगी कि इनका हाल क्या है, इनके दिग्गज जो धराशायी हुए थे।
बिल्कुल बिल्कुल जी, निश्चित तौर पर जनता जनार्दन, बिल्कुल जनता का आशीर्वाद किसको मिलेगा ये तो चार जून को साफ हो ही जाएगा। आ, सुशील जी देखिए, एक बड़ा सवाल कांग्रेस हमेशा खड़ा करती है कि बीजेपी कोई भी योजना नहीं लाती, लेकिन बीजेपी ये कहती है कि हमारी योजनाएं हमेशा आती हैं, लेकिन हाँ उनको रीनेम कर दिया जरूर जाता है। लेकिन अगर हम कुछ योजनाओं की बात कर लें, कांग्रेस इस बार ये आरोप लगा रही है कि योजनाओं का लाभ मिलना बंद हो गया है। कांग्रेस के पास ऐसे पुख्ता सबूत या फिर कुछ तथ्य भी हैं क्या?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी काम करने में भरोसा नहीं रखती है। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ जुमलेबाजी में भरोसा रखती है और जुमलेबाजी करके भावनात्मक आधार पे, मुद्दों के आधार पे, कभी धर्म के आधार पे, कभी राष्ट्रवाद के नाम पे ये जनता में एक भ्रम फैलाने की कोशिश करते हैं। कभी भी ये अपने कमिटमेंट के बारे में कोई बात नहीं करेंगे। पेट्रोल और डीजल पैंतीस रुपए में देने की बात की थी इन्होंने। आज स्थिति यह है कि पैंतीस रुपए का एक्साइज ड्यूटी मोदी सरकार वसूलती है। हमने वादा किया है जनता से, हमने पांच न्याय लेके अब की बात आए हैं। हम मोदी जी की वादा खिलाफी के साथ साथ कांग्रेस पार्टी अब की बात पांच न्याय लेके आई है। इसमें सबसे बड़ा क्रांतिकारी वादा यह है कि जिसके लिए किसान लगातार, जिस देश का किसान संघर्ष कर रहा है, हम एमएसपी को कानूनी गारंटी देंगे।
हम्म
कांग्रेस की सरकार बनने के बाद लोकसभा में लोकसभा में कानून विधेयक लाके कानून पारित करा के एमएसपी को कानून बनाया जाए कि न्यूनतम समर्थन मूल्य किसान का अधिकार होगा, कानूनी अधिकार होगा। और इसके साथ ही एमएसपी की जो लागू किया जाएगा उसमें स्वामीनाथन कमेटी की, की जो सिफारिश है कि लागत का डेढ़ गुना न्यूनतम एमएसपी लागू की जाएगी। इसके अलावा कांग्रेस ने यह भी गारंटी दिया है किसानों को कि हम कृषि उत्पादों को जीएसटी मुफ्त करेंगे।
ठीक,
इसके अलावा हमने दूसरा महिलाओं के लिए एक क्रांतिकारी वादा किया है कि कांग्रेस की केंद्र में सरकार बनने के बाद कांग्रेस की सरकार तीस 50 परसेंट महिलाओं को नौकरी में आरक्षण देगी।
हाँ।
साथ ही एक लाख सालाना, एक लाख सालाना हम महिलाओं को देंगे।
सालाना लाख रुपए की भी बात की आपने, वादे तो दोनों के हैं, समय सीमित है इसलिए मैं छोटा सा काउंटर आप दोनों का चाहती हूं इस विषय पे कि ईवीएम पर एक बार फिर से जंग छिड़ गई है, ये कमिटमेंट है क्या आपका? भूपेश बघेल तो लीडर है ना कांग्रेस के बड़े, कह दिया तीन सौ छियासी, तीन सौ पचहत्तर कम बोल दिया था, तीन सौ पचहत्तर बोल दिया था, ये कमिटमेंट है क्या? क्या मतलब कांग्रेस क्या चाहती है?
जैसे तृप्ति जी, जैसे ना वो, हाँ हाँ, जैसे ना वो जादूगर की जान तोते में बसती है ना, वैसे भारतीय जनता पार्टी की जान ईवीएम में बसती है।
काउंटर चाहूंगी दोनों का, पांच मिनट।
अरे भाई, यदि देश प्रजातंत्र है, डेमोक्रेसी है, यदि कहीं पे किसी को शंका है, संदेह है, तो उसमें उसका निराकरण होना चाहिए।
संजय जी,
सवाल उठ रहे हैं तो आप चिढ़ क्यों जाते हैं?
संजय जी।
आप क्यों पैरोकार बन जाते हैं? आप बैलेट से क्यों डरते हैं? क्यों डरते हैं? इसका सवाल चाहिए, जवाब चाहिए।
देखिए, ऐसा है, ये पहला ऐसा दल है जो मैं हमेशा कहता हूं कि राहुल गांधी जी बहुत अच्छे नेता हैं, लेकिन राहुल गांधी का असर लगभग सभी नेताओं पर हो रहा है। ये ईवीएम को सुप्रीम कोर्ट ने भी जस्टिफाई कर दिया है, इनको बाहर का रास्ता दिखाया है। बीच में आपको मालूम है कि जब इनको तथ्य प्रस्तुत करने के लिए बोला गया, किसी ने तथ्य प्रस्तुत नहीं किया, यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट ने यह डायरेक्शन दिया कि इस मामले में लेकर कोई अब कोर्ट में आएगा तो उसके खिलाफ में कार्रवाई होगी। पहली चीज। दूसरा विषय यह है कि जिस ईवीएम से यह सरकार बनाए है, राजस्थान में सरकार बनाए, छत्तीसगढ़ में सरकार बनाए, भूपेश बघेल जी ने सरकार बनाया, इसके पहले भी कर्नाटक और हिमाचल के अंदर में सरकार बनी, तब ईवीएम ठीक था। अब जब ये हार जाते हैं तो इनके लिए ईवीएम गड़बड़ हो जाती है। सुन लीजिए एक मिनट, गड़बड़ हो जाती है। ये कौन से लोग हैं? न तो इनको चुनाव आयोग पर भरोसा है, न इस देश के संविधान, व्यवस्था, कानून जो व्यवस्थाएं हैं, किसी पर भरोसा नहीं है। कांग्रेसियों को भरोसा है तो सिर्फ गांधी परिवार पर भरोसा है। वो यदि गलत बोलेगा तो उसी लाइन पर चलेंगे।
ठीक है,
बहुत कॉमन सेंस है प्राइमरी स्कूल के बच्चों का है कि वही ईवीएम आपको भी जिताती है तो आपके लिए ठीक रहता है। वो ईवीएम में यदि आप हार जाते हैं तो ईवीएम का बहाना करते हैं। ये तो छोटा सा बच्चा भी समझ सकता है कि इस तरह की गलती कांग्रेस को नहीं करना चाहिए।
चलिए संजय जी, थोड़ा वक्त का अभाव है।
तृप्ति जी, तृप्ति जी, अब इनकी पोल खुलने लगी है।
समय। हाँ,
जिस प्रकार से सेलेक्टिव सीट में ईवीएम सेट कर रहा है, धीरे धीरे जनमानस इसमें जागरूक हो चुका है, जनमानस जागरूक हो गए हो चुका है। और हमारी सरकार बनने के बाद हम छत्तीसगढ़ में ईवीएम से जीते थे, लेकिन हमारा जब हमारे हाथ में आया, हमारे हाथ में आया तो हमने नगरीय निकाय चुनाव को बैलेट से करवाया।
आपकी अड़सठ सेलेक्टिव थी क्या? हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, जल्दी से खत्म करना है।
भारतीय जनता पार्टी की, मैं फिर बोल रहा हूँ, तो जादूगर की जान तोते में, भाजपा की जान ईवीएम में बसती है।
हाँ
अरे भाई, दम है, साहस है, जनाधार है, मोदी जीतने सर्वकालिक नेता है तो करा लो बैलेट पेपर से चुनाव।
ठीक है,
क्यों डर रहे हो भाई? किस बात का डर है?
चलिए चलिए चलिए, ठीक।
क्यों ईवीएम के पैरोकार बने हो आप?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है यदि बैलेट पेपर चालू होगा, बैलेट पेपर में आ जाएंगे तो ये कल ये नहीं कहें कि दो व्यक्ति को खड़े होकर कुश्ती लड़वा के लड़वा लो, कुश्ती लड़वाओ और जो जीतेगा उसको मानेंगे।
अरे दुनिया के दुनिया के सारे दल ईवीएम से निजात पा चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी लगी हुई है।
इनकी स्थिति इतनी दयनीय है, एक मिनट, एक मिनट सुशील, इनकी स्थिति इतनी दयनीय है तृप्ति जी, चुनाव में हार जीत होता मैं दस बार कहता हूं,
सिर्फ एक गुजरात की एक कंपनी ईवीएम सप्लाई करती है।
ठीक है,
लेकिन हारने के बाद मानसिक विचलन इतना हो गया है कि आप क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं, इसका होश आपको
हाँ
अपने
चलिए,
नहीं है। अब सेलेक्टिव हो गया, नहीं अब सेलेक्टिव हो गया, अब सेलेक्टिव हो गया।
अपने अपने अनुभव के आधार पर मत बोलो। पंद्रह जब चौदह सीट में थे तो आप तब आप हुए थे।
एक्चुअली एक्चुअली
हम तो अभी भी पैंतीस में बयालीस
और अब तो वक्त
नहीं,
परसेंट वोट
ये है
एक्चुअली क्या है
के साथ,
कि मानसिक रूप से दोनों ही दलों को
कि नहीं नहीं, बैलेट पेपर क्यों चाहते हैं मैं बता रहा हूं। बैलेट पेपर इसलिए चाहते हैं कि जो देश के अंदर में पहले व्यवस्था थी ना, और जब हम समाचार पत्रों पढ़ते थे कि बैलेट पेपर जंगल में मिल रहा है, कहीं पेटी इधर गायब हो गई, ये वो व्यवस्था चाहते हैं कि 60 साल के अंदर में जो पेटियां गायब हो जाती है वो फिर से चालू हो, और वही काम
ताकि ताकि इन, ये जो अंबानी के जियो में बैठ के हैक कर रहे हैं वो ना कर पाए। जो अंबानी के जियो में बैठ के हैक कर रहे हैं
चलिए, वक्त
भूपेश बघेल ने
ठीक है,
का अभाव है,
हैकिंग बंद ना कर पाएंगे।
बिल्कुल
चर्चा को रोकना होगा, वक्त का
नगरीय निकायों में किया,
ठीक है,
अभाव है।
नगरीय निकायों में बैलेट पेपर में हेर फेर करके ये अपने
जी संजय जी,
चलिए आने वाले समय में अब पता चलेगा।
महापौर और नगर पालिका के अध्यक्ष बनाए हैं।
अभी तो मानसिक स्थिति दोनों ही दलों की मजबूत होनी चाहिए क्योंकि चुनाव मैदान में उतरना है कार्यकर्ता से लेकर बड़े नेता तक को। तो बहुत शुभकामनाएं हैं आप दोनों की पार्टी को, चुनाव मैदान में जनता तय करेगी। और शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। Over to you Sonali.
और चलिए अब मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh के एडिटर मोहित सिन्हा जी को। सर आप मंच पर आइए और संजय श्रीवास्तव जी और सुशील आनंद शुक्ला जी को सम्मानित कीजिए। जोरदार तालियां बजती रहनी चाहिए। बीजेपी के महामंत्री, छत्तीसगढ़ बीजेपी के महामंत्री संजय श्रीवास्तव जी, इसके अलावा पीसीसी मीडिया सेल के चेयरमैन सुशील आनंद शुक्ला जी।